आपदा में बड़े अपराध। फौजी को एक युवती ने दिखाया अपना ashleel video, फिर दी ऐसी धमकी। नमस्कार दर्शकों, स्वागत है आपका Sach News नेटवर्क में आज के चर्चित विषय के साथ। कोरोना के इस दौर में ऑनलाइन ठगी के मामलों में बढ़ोतरी होती जा रही है। जम्मू संभाग में वीडियो कॉल के माध्यम से भी युवतियां अश्लील फोटो डालने के नाम पर पैसों की डिमांड कर रही हैं। इतना ही नहीं, बैंक एटीएम का पासवर्ड जानकर लॉटरी के नाम पर फेसबुक आईडी हैक कर भी ठगी की जा रही है। जम्मू संभाग में अप्रैल और मई में इस तरह के 150 से ज़्यादा मामले आए हैं। साइबर पुलिस 40 से ज़्यादा मामले सुलझा चुकी है। 110 मामलों पर एफआईआर दर्ज करने के बाद जांच चल रही है। पुलिस के अनुसार लॉकडाउन में लोगों के पास रोजगार नहीं है। ऐसे में शातिर ठग फोन कर उन्हें लालच दे रहे हैं। ऑनलाइन शॉपिंग करने में भी लोग ठगी का शिकार हुए हैं। उन्हें सामान की जगह पत्थर और ईंटें मिली हैं। पुलिस के अनुसार लोगों को ठगी के लिए फ़ोन कॉल आ रही है। इसमें कई प्रलोभन दिए जा रहे हैं, जैसे लॉटरी लगी है, मोबाइल नंबर का लकी ड्रॉ निकला है। कुछ मामलों में कॉल कोड या खास नंबरों में आ रही है। ये तमाम नंबर बाहरी देशों के सामने आए हैं। इन पर जांच चल रही है। ध्यान से फ़ोन सुने, ठगी की आशंका पर फ़ोन काट दें। पुलिस के अनुसार इन ठगों से बचने का एक ही तरीका है, पहले लोग ध्यान से फ़ोन सुने। अगर लग रहा है कि उनके साथ पासवर्ड या अन्य नाम पर कमाई का झांसा दिया जा रहा है तो तुरंत फ़ोन काट दें और पुलिस को सूचित करें। ठगों को अपना खाता नंबर या फिर अन्य पासवर्ड संबंधी जानकारी ना दें। अपने पासवर्ड हमेशा बदलते रहें। सबसे ज़्यादा अनपढ़ या फिर बुजुर्ग आ रहे हैं झांसे में। ऑनलाइन ठगी के मामले में सबसे ज़्यादा बुजुर्ग या फिर अनपढ़ व्यक्ति झांसे में आ रहे हैं। अब एटीएम पिन नंबर देने में सबसे ज़्यादा अनपढ़ या बुजुर्गों की ही शिकायतें आई हैं। अक्सर अनपढ़ व्यक्ति ठगों चाल नहीं समझ पाते। RS Pura ke ek fauji की फेसबुक पर एक युवती दोस्त बनी। व्हाट्सएप पर कॉल कर अपनी ओर आकर्षित किया। बाद में वीडियो कॉल कर अपना ashleel video दिखाया। इसके बाद वीडियो को सार्वजनिक करने की धमकी दी। मामला जांच के लिए साइबर पुलिस के पास पहुंचा है। शहर के एक वकील ने ऑनलाइन कैमरा खरीदा। इसमें कंपनी की ओर से सामान न भेजकर बोतल भेज दी गई। मामले को साइबर पुलिस हल कर रही है। अभी तक कैमरा नहीं मिल पाया है। इसके लिए पचास हजार रुपये जमा करवाए गए थे। चंदन कोहली एसएसपी जम्मू ने कहा कि ठगों से लोग सावधान रहें, ठगी की आशंका पर पुलिस को सूचित करें। अब तक साइबर सेल में आए मामलों को हल किया जा रहा है। कुछ मामले हल कर दिए गए हैं। अपना पासवर्ड किसी को ना दें। बार बार पासवर्ड चेंज करते रहें। सावधान रहें, सतर्क रहें। इसी के साथ मैं कोमल प्रभाकर लेती हूँ आपसे इजाज़त। जय हिंद।